नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत अपने YouTube channel ABS classes पे। दोस्तों यहाँ पे कक्षा ग्यारहवीं के भूगोल का फुल सोल्यूशन लेके आ गया हूँ, जो कि आप लोगों को मिलेगा सेट ए का, जिसमें से प्रश्न एक से लेके और अट्ठारह तक के पूरे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो चैनल में तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, ताकि आप लोगों को पूरा का पूरा वहाँ पे पीडीएफ भी मिल सके। तो यहाँ पे देख लीजिए प्रश्न क्रमांक एक देखते हैं अपन, और इसका उत्तर फटाफट आप लोग को स्क्रीनशॉट कर लेना है और अपने पेपर कॉपी में टिक कर लेना है और आपको आराम से लिखते रहना, कोई दिक्कत नहीं। वीडियो मैं फटाफट इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाता है और बहुत ज़्यादा सब्जेक्ट का वीडियो बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर दो है और यहाँ पे फटाफट आप लोग को आंसर लिखना है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और जो भी दिक्कत हो रहा कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, नेक्स्ट पार्ट पे बहुत जल्द अपलोड कर दिया जाएगा। हिंदी, इंग्लिश, PHYSICS, CHEMISTRY सब चीज़ अपलोड हो चुका है, बस ये आखिरी बचा था तो इसको भी अपलोड हमने कर दिया है। तो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर ये तीन है और इसका सत्य असत्य में तो दो असत्य हैं और ये तीसरा चौथा सत्य सत्य है, ठीक है। और पांचवा यहाँ पे जो है असत्य है, ठीक है, ये पांचवा है असत्य और ये दोनों असत्य हैं, ये दोनों सत्य हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग का क्वेश्चन नंबर तीन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, जिसमें से आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ कि ये क्वेश्चन नंबर चार में एक एक नंबर के प्रश्न आते हैं, जिसमें से आप लोग को लिखना होता है एक वाक्य में उत्तर, एक शब्द में उत्तर, तो ये उसी क्वेश्चन का आंसर है। तीन यहाँ तक हो चुके हैं। इसके बाद ये चौथा और पांचवा है, ये पाक जल, पाक जल संधि हो जाएगा। और इसके बाद ये पांचवा है, तो पांचवा का यहाँ पे आप लोग को क्लियर कर लेना है। क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर चलते हैं। एक क्वेश्चन है बादल कैसे बनते हैं। देखिए ये दो नंबर के क्वेश्चन है तो आप लोग शॉर्ट में लिखेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं। जिसमें से चार नंबर और तीन नंबर के क्वेश्चन रहते हैं उनको थोड़ा सा बड़ा लिखना है। तो यहाँ पे बादल कैसे बनते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर ये हो जाएगा। स्क्रीनशॉट कर लेना प्यारे भाइयों। क्वेश्चन नंबर छः चलते हैं, स्क्रीनशॉट फटाफट करते जाना है। जैव भू रासायनिक चक्र क्या है, ये क्वेश्चन है अथवा का है, तो आप लोगों को यहाँ से स्क्रीनशॉट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे पूरा का आप लोग को क्लियर हो जाएगा। तो मैं आप लोग को एक स्क्रीनशॉट करने के लिए टाइम दे रहा हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए और पूरा आंसर लिख लीजिएगा। यहाँ तक हो जाएगा आप लोग का प्रश्न नंबर छः। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात है, जो कि आप लोग को पारिस्थितिक तंत्र क्या है इसके बारे में लिखना था, शॉर्ट में लिखना है, दो नंबर क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे प्रश्न नंबर सात हो जाता है। प्रश्न नंबर आठ मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। प्रश्न नंबर आठ यहाँ पे है, ठीक है। तो ये पीडीएफ है, आप लोग को यहाँ पे देख लीजिएगा। भूगोल के अध्ययन के उपागम लिखिए, तो यहाँ से क्वेश्चन का आप लोग को आंसर यहाँ तक लिख देना है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे प्रश्न नंबर आठ है और दो नंबर का प्रश्न है, इसलिए शॉर्ट में लिखना है, ठीक है। आराम से स्क्रीनशॉट कर लीजिए या फिर वीडियो रोक रोक के आप लोग लिख सकते हैं और पूरा आराम से लिखिएगा, क्योंकि आप लोग का ये वार्षिक एग्जाम है, इसी से पूरे नंबर जुड़ने वाले हैं। तो यहाँ पे मृदा निर्माण के प्रमुख कारकों के नाम लिखना है। ये क्वेश्चन यहाँ पे, अब ऐसा नहीं है कि आप लोगों को कॉपी मिल गया तो आप लोग एक घंटे में ही भर के रख दो।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ मैं आप लोग को, क्वेश्चन नंबर दस। जो भी यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस है स्क्रीनशॉट कर लेना, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये प्रश्न नंबर दस है, ज्वार भाटा की तीन महत्व लिखना है, तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जो कि आप लोग के स्क्रीन पे है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। तो यहाँ तक आप लोग को चित्र बना लेना है, ठीक है, ये स्क्रीनशॉट कर लेना है, यहाँ तक हो गया। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं, तापमान के वितरण को नियंत्रित करने वाले कारक। तो आप लोग को यहाँ तक आप लोग को स्क्रीनशॉट कर लेना है। इसके बाद अक्षांश का कर लेना है, ठीक है, फटाफट करते जाना है। यहाँ पे इसका ये नेक्स्ट का कर लेना है, तो यहाँ तक हो जाएगा, आप लोग को स्क्रीनशॉट कर लीजिए। यहाँ तक आप लोग का क्वेश्चन नंबर तेरह हो जाता है। नेक्स्ट मैं क्वेश्चन नंबर आप लोग के चौदह और पंद्रह सोलह सब आगे चलता हूँ, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आप लोग का ये चौदह है और चौदह को यहाँ पे आप लोग को पूरा क्लियर हो जाएगा, तो स्क्रीनशॉट कर लेना। यहाँ पे चौदह नंबर का भारत के नदियों के प्रदूषण के निम्न कारण हैं, तो चार यहाँ पे लिखा हुआ है। आप लोग को सबसे पहले पेपर मिला लेना है, प्रश्न इसके बाद लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट आगे मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, तो ये क्वेश्चन है खनिज के बारे में है, आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, पेपर में मिला लीजिए प्रश्न, प्रश्न क्रमांक मेरे को याद नहीं है, यहाँ पे देख लीजिएगा, इसको मिला लीजिएगा। और भी इसके से ज़्यादा लिखना है आप लोग को, शॉर्ट में नहीं लिखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर मेरे ख्याल से ये सोलह है, जो कि क्षोभ मंडल का है। क्षोभ मंडल के बारे में आप लोग को लिखना था, तो यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा और पूरा उत्तर यहाँ तक लिख दीजिएगा, तो ये हो जाएगा आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के लिए यहाँ पे है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को लिखना है, तो यहाँ तक हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से यहाँ तक है, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा और यहाँ से यहाँ तक आप लोग का पूरा क्वेश्चन हो जाएगा। तो इस प्रकार से ऑल टोटल आप लोग के सत्रह से अठारह क्वेश्चन जो भी हैं आप लोग लिख लीजिएगा और पूरे हो चुके हैं इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा एक बार लाइक कर दीजिएगा, चैनल में तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना और इंस्टाग्राम आईडी फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें और जाके आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप लोग को वहाँ पे पीडीएफ मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।